काला पानी की सजा के नाम सुनते ही क्यूं काम जाते हैं लोग 200 सालों तक अंग्रेजों ने भारतियों पर बहुत सारे अत्याचार किये। उनकी सबसे क्रूर सजा में से एक थी काला पानी की सजा। आखिर ऐसा क्या था इस सजा में इसके बारे में सुनकर ही रोंटे खड़े अंडमान निकोबार पर बनी जेल में आज भी काला पानी की दर्दनाक दास्तान गुंजती रहती है। अंडमान के पोर्ट ब्लेयर सिटी में स्थितिस जेल की चाहर दीवारी इतनी छोटी थी कि इसे आसानी से कोई भी पार कर सकता है लेकिन यह स्थान चारों और से गहरे समुदरी पानी से घिरा हुआ है जहां से सेकडों के मी दूर पानी के अलावा कुछ भी नजर नहीं आता है। यहां का अंग्रेज सुपरिंडिंट कैदियों से अकसर कहता था कि जेल दीवार इरादतन छोटी बनाई गई है लेकिन यहां ऐसी कोई जगा नहीं है जहां से आप जा सकें। सबसे पहले 200 विद्रोहियों को जेल डेविड बेरी और मेजर जेम्स पैटिसन वॉकर की सुरक्षा में यहां लाया गया। उसके बाद 733 विद्रोहियों को कराची से लाया गया। भारत और बर्मा से भी यहां सेनानियों को सजा के बतौर लाया गया था। सुदूर द्वीप होने की वजह से यह विद्रोहियों को सजा देने के लिए अनुकूल जगा समझी जाती थी। उन्हें सिर्फ समाज से अलग करने के लिए यहां नहीं लाया जाता था, बलकि उनसे जेल का निर्मान, भवन निर्मान, बंदर्गाह निर्मान आधी के काम में भी लगाया जाता था। यहां आने वाले कैदी ब्रिटिश शासकों के घरों का निर्मान भी करते थे। 19 वी शताबदी में जब स्वत अंतरता संग्राम ने जोड़ पिका, तब यहां कैदियों की संख्या भी बती गई। सेलिूला जेल का निर्मान 1896 में प्रारम्ध हुआ और 1906 में यह बनकर तैयार हुई। इसका मुख्य भवन लाल इंटों से बना है। यह इंटे बर्मा से यहां लाई गई, जो आज म्यामार के नाम से जाना जाता है। इस भवन की साथ शाखाएं हैं और बीचों बीच एक टाव है। इस टाव से ही सभी कैदियों पर नजर रखी जाती थी। उपर से देखने पर यह साइकल के पहिये की तरह दिखाई देता है। टाव के उपर एक बहुत बाघंटा लगा था, जो किसी भी तरह का संभावित खत्रा होने पर बजाया जाता था।